आज मैं ऐसी तुरई की सब्जी की रेसिपी आप लोग से शेयर करने वाली हूँ ना, जिसे खाने के बाद आप हफ्ते में दो से तीन बार घर वालों से फरमाइश करके बनवाओगे, मेरी गारंटी, क्योंकि ये इतनी ज्यादा टेस्टी बनती है ना सब्जी कि सबको पसंद आ जाती है। और यकीन मानिए इस तरीके से इससे पहले आपने नहीं तुरई की सब्जी बनवा के खाई होगी। तो चलिए आज इस तरीके से बनाते हैं जो मजा आ जाएगा खा के। सबसे पहले इसके लिए मैंने तुरई ले लिए, धो के साफ करके रख लिया है। तो ये छोटे छोटे जो तुरई होते हैं ना उससे बनाएंगे और इसे हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। जैसे अगर एक तुरई छोटी सी है तो उसमें हम इसे कम से कम आठ टुकड़ा करेंगे, यानी इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लेंगे इसे। ये वाली जो तुरई होती है ना, इसकी सब्जी ये ज्यादा टेस्टी बनती है। आप बड़े वाली के बना लो, लेकिन ये जो है ना इससे ज्यादा टेस्टी बनती है। तो इस तरीके से सारे तुरई को कट कर लिया है। एक पैन लिया है, इसमें डालेंगे सरसों के तेल, क्योंकि सब्जी हम बनाते हैं सरसों के तेल में। हमारे यहाँ ना सरसों का तेल ही यूज होता है। वो सब्जी मुझे तो बहुत ज्यादा पसंद है सरसों के तेल में। तो यहाँ पे ना सारी तुरई को हल्का सा मतलब हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इससे क्या ना इसका कच्चापन का जो टेस्ट आता है ना वो चला जाएगा, तो सब्जी का टेस्ट ज्यादा अच्छा आएगा। वैसे आप सिंपल सादी सब्जी भी बना के खा लो, पर कभी कभी अगर आपको टेस्ट अच्छा लेना है, आप बहुत टेस्टी बना के खाना ना, तो इस तरीके से आप एक बार जरूर बना के खाइएगा। और हाँ, अगर आपको मेरी तुरई की सब्जी की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तुरई अभी भुन रहा है तब तक मसाले में मैंने लहसुन, हरी मिर्च, प्याज और सरसों के दाने ले लिए हैं। ये जो मसाले हैं ना, इस मसाले में एक बार आप ट्राई करना, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है सब्जी। तो ये पीली वाली सरसों लेना है, उसका मसाला एकदम बढ़िया सा महीन पीस लेना है। यहाँ तुरई का कच्चापन एकदम हट जाए उतना हमें फ्राई कर लेना है, उसे भून लेना है। यहाँ पे देखिए मैंने मसाले पीस लिए हैं, एकदम महीन मसालों को पीस के रेडी करना है। थोड़ा सा पानी डाल लीजिए अगर आपका महीन नहीं हो रहा हो तो। यहाँ पे देखिए तुरई एकदम बढ़िया से भुन चुका है, मतलब जितना हमें इसका कच्चापन खत्म करना है उतना ही हुआ है। तो ये हम एक निकाल लेते हैं एक प्लेट में। उसी पैन में डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल, एक चम्मच पंच फोरन और जो मसाले हमने पीसे हैं वो डालेंगे इसके अंदर और मसालों को भूनेंगे। तो आप मसाले में सिर्फ यही मसाले में थोड़ा सा मतलब हल्दी पाउडर और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिएगा, क्योंकि हरी मिर्च मैंने मसालों के साथ पीसा था तो मैं ऊपर से नहीं डाल रही हूँ। ढक के मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया, हल्का सा पानी डाल के ढक के मसालों को पका लिया। और बहुत अच्छे से मसाले पकने के बाद मैंने तुरई को इसके अंदर डाली और मेरा जो क्लिप है ना वहाँ पे रुक गया था, मतलब मैंने वीडियो ऑन नहीं किया था और मैंने तुरई डाल दी, तो इसलिए ये वीडियो थोड़ा सा ये हो गया, उसमें नहीं दिख रहा है कि मैं डाल रही हूँ। तो मैंने बस इस तरीके से ढक के थोड़ा सा पानी डाला और ढक के तुरई को अच्छे से पका लिया। सब्जी धीमी आंच पे पकाइएगा मसालों, क्योंकि मसालों को मैंने अच्छे से भून लिया था और ऊपर से मैंने अच्छे से उसमें तुरई को फ्राई कर लिया था, तो ज़्यादा पकाने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा पानी डाल के पका लीजिए। और ये सब्जी बन के हो चुकी है रेडी। तो इस तरीके से आप तुरई की सब्जी बना के जरूर ट्राई करिएगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।